आज काई हमारा टिकट है और आज ही बाबा एक्सपायर कर गए बाबा के खोटी सी चलग दिखा रही हिए आपको बाबा हलो कर रहे हैं हाख में तोछ लट की हाख हाँ माई बोला यूटूبة में कैसे हो बोलो कैसे हो नहीं से तो बढ़ीया है निकल तो गए हैं घर से लेकिन अच्छा बिल्कुल भी नहीं लग रहा है लग रहा है कि मतलब थोड़े दिर और रुख जाते हैं लेकिन क्या करते देड़ दू महिने से गाउं में ही थी बच्चे भी वहां के लिए हैं इसी बात का तसली है कि जीते जी बाबा का जीतना भी कि सेवा पानी हमसे हो सका है कर दिये है और यह रहे हैं अच्छों के लिए थोड़ी निटाई ले लेते हैं बच्चों को खुर्मा पसंद है एक को पेड़ा पसंद है लई जा और निटाई है भा देख पेड़ा और यह सारा है में पेड़ा ही ज्यादा ठीक लागे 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 गाड़ी में खाने के लिए थोड़ा सचा टीलिटी कुछ भी थोड़ा पैक करवा लेती हूं मैं और इस्टेशन पर पहुंच गये हैं और मामा भी आ गया है छोड़ने के लिए तो आज कल गाड़ियों में बहुत भीड चल आए अगर आपके पास दूह अदमी चड़ाने के लिए नहीं है तो आप चड़ी नहीं पाएंगे या तो आप चड़ेंगे या फिर समझागा अब हम भूल भीड को देखे तो इसे दिमांग खराब हो रहा है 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 हुआ है हुआ है फूरे ट्रेन वीचना भी आपकर देख देखते हमारी ट्रेन भी आ गई और चटने के बाद भी खापाऊंगी अब तो बातरूम में गुटना है गया है अब इस इधर देख ना भीड़ है अब इसी का ये हल है तो स्लीपर्ड और जेनरल का भगवानी जाने क्या हो रहा होगा और जैसे तैसे थोड़ा सा मैंने खाया खाने का मन तो नहीं कर रहा था और सो गई अब सिधा दिल्ली में ही उठी और सुबह होगी अच्छा नहीं लग रहा था दिहान वहीं पर गाउं में ही लगा है और बस इस्टेशन आने वाला है चोटा वाला बेटा है और बाबु लेने आ गया है हलो दोस्तों संध्या जी किचन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है तो मैं आ गई हूँ अपने घर पर और आने के बाद भालत खराब हो गई है घर का भी काम बहुत बढ़ गया है काम बहुत है साब सफाई मैनेज कर लिए इतना ही बहुत है अब आते आते पहले खा हुआ है कि खाने का टाइम हो गया है तो यह समाड़ पसा चाहुल बना रही हुँ और दाल तड़का बनाई हूँ और बस सिंपल सी चटनी बनाई हूँ थोड़ी सब्जी है और उसके बाद घी वगएर डालके आचार के साथ खालेंगे तो चाहुल हमारा होई गया है अभी अभी थोड़ी हालत ज्यादा खराब हुए दोस्तों क्यूंकि चार दिनों से बाबा की तबित खराब थी जब मैं गाव में थी और जिस दिन मेरा टिकर था उसी दिन बाबा का देहान थो गया तो उसी दिन मुझे निकलना था तो मतलब जैसे तेसे मैनेज करके घर से निकल अब दिमाग वहीं पर लगा रहा है तो बड़ी हालत घराब हो रही है दवावा लेंगे उसके बाद आराम करेंगे खाना बना लिया है मैंने आदे घंटे में बच्चे आते हैं तो खाएंगे थोड़ा आराम करते हैं बाद में मिलते हैं फिर